नमस्कार आप देख रहे हैं टीबी 24 और मैं हूँ आपके साथ हानन्या मिश्रम समान नागरिक्ता सहिंता यानि कि UCC को हमारे संब्रधान में राज्चों के नीती निदेश्वक सुधानतों के आनुछेत चवालस के तहत परिभाशित किया गया है इसमें कहा गया है कि पुरे भारत में नागरिकों के लिए एक समान नागरिक्ता सहिंता सुनिश्चित करना राज्च का करतब्य होता है दूसरे शब्दों में कहा जाए तो इसका आर्थ है कि एक देश में एक नियम हो सकता है यानि कि अब हम आपको बता दे कि समार नागरिकता सहिंदा धर्म की परवा किये बिना सभी नागरिकों के वक्तिगत मामलों को नियंतरित करने के लिए कानून का एक सेट रखती है जो यह सुनिश्रित करती है कि उनके मौलिक और सम्वैधानी का अधिकार सुरक्षित है और इस कानून को लागू करने के लिए पुरिदेश में सबसे पहला राज्य उत्रखंड बना है जो इस कानून को सबसे पहले अपने राज्य में लागू करेगा वहीं आज अस कानून के विदहक पर राष्टपती द्रौपती मुर्मुर की मंजोरी भी मिल गई है जो यहां राश्टपती भवन की तरप से उसकी सूचना शाशन को मिल गई है। राज्य सरकार की ओर से उसके यादि सूचना भी जारी कर दी गई है। अब नियमवाली की बात की जाए तो नियमवाली बनते ही उत्रखंड में UCC कानून को लागू करने वाला देश का सबसे पहला राज्य बन जाएगा। इसले इस विधैक को कानून के रूप में लागू करने के लिए राश्टपती की मनजूरी जरूरी थी। सरकार ने विधैक राज्य पाल को भेजा और राज्य पाल ने समवधान के प्रवधानों के चलते राश्टपती को मनजूरी के लिए भेजा। आज राष्टपती द्रौपती मुर्मूर ने उत्राखंड सरकार के इस महत्रपूर विधाय को कानून के रूप में लागू करने पर अपनी मुहर लगा दी है मुख्यमंत्री ने कहा कि हम सभी प्रदेश वासियों के लिए या अत्यंत हर्ष और गौरव का छड़ है कि हमारे सरकार द्वारा उत्राखंड विधान साभा में पारित सम्मान नागरिकता सहिंता विधाय को राजपती द्रौपती मुर्मूर जी रे अपनी मंजूरी प्रदान की है निश्चित तोर पर प्रदेश में समान नागरिकता सहिंता कानून लागू होने से सभी नागरिक को समान अधकार मिलने के साथ ही महलाओ पर हो रह उत्पीरन पर भी लगाम लगेगी प्रदेश में सवाजिक सामानता की सार्थक्ता को सद्ध करते हुए समर्सत्ता को बढ़ावा देने के में UCC कानून अपनी महत्वपूर भूमी का निभाएगा वहीं मुख्यमंतरी धामी ने कहा कि प्रदान मंतरी नरेंद्र मोदी जी के विजन के अनुरूद हमारी सरकार नागरी को को हितों में संरक्षड उत्रखन के मूल स्वरूप को मनाय रखनी के लिए संकल्पित है उन्होंने कहा कि जल्द कानून लागू करने के लिए नियमावाली को मंजूरी देकर कानून को सक्ती के साथ पूरे राज्य में लागू किया जाएगा मुख्यमंतरी पुषकर सिंग धामी ने आगे ये भी बताया कि वधान सभा चुनाव के दोरान देड़ साल पहले ज्वंता के सामने सरकार बनने पर राज्य में यूशिसी यानी की यूनिफॉर्म सिबल कोड लागू करने का संकल्पिया था वहीं आज के गर बात कही जाए तो वहीं जब सरकार बनी तो मुख्यमंतरी धामी ने सबसे पहले काबिनेट में यूशिसी का प्रस्ताव लाया उसके बाद कानून विशशग्यों की बात कही जाए तो कानून विशशग्यों की कमीटी गठीत कर UCC पर लगतार बैठा के जुनता के सुझाव लेकर शैफरवरी को विधान सभा में विधायक पर चर्चा करने के बाद मंजूरी दी विधाल सभा के मंजूरी के बाद बिल राष्टपती की अनुमती को भेजा गया वहीं आपको अब हम ये भी बता दे कि आज बिल पर राष्टपती दौपती मुर्मुर ने अपनी मुहर भी लगा दी है राजसरकार ने फर राज में संकल्प सस्धतक का संदेश दे लिया है अभी के लिए बस इतना ही देखते रहे हैं टीबी 24